Hello guys, you welcome at my channel Code Hacker. So guys, इस वीडियो में हम अपना VS Code install करेंगे। सो, अपने किसी भी ब्राउज़र पे जाके आप VS Code सर्च कीजिए एंड देन जो सबसे पहली वेबसाइट आएगी उस पर क्लिक करेंगे तो आपका एक ऐसा इंटरफेस खुलेगा। उसके बाद डाउनलोड फॉर फ्री पे जाइए एंड देन गाइस आपको यहाँ पे दिखेंगे कि आपका VS Code डाउनलोड हो रहा है। तो गाइस अब हम अपना दूसरा कंपाइलर डाउनलोड करते हैं जिसको हम MinGW के नाम से सर्च करेंगे, M I N G W. So guys यहाँ पे आपको फर्स्ट वेबसाइट पर क्लिक करना है, आपका इंटरफेस खुल जाएगा। सो डाउनलोड पे क्लिक कीजिए। After five second your MinGW start downloading. Then देख सकते हैं आपका MinGW डाउनलोड हो रहा है। सो हम ओपन करते हैं अपने MinGW को। हाँ तो गाइस यहाँ पे इंस्टॉल पे क्लिक करेंगे, देन कंटिन्यू एंड देन आपका जो MinGW है वो अपनी फाइल्स डाउनलोड कर रहा है आपके सिस्टम में। So it take little time, so don't worry. हाँ तो गाइस ये कंप्लीट हो चुका है। सो कंटिन्यू पे हम क्लिक करेंगे। यस, अब गाइस देखिए यहाँ पे आप सभी चेक बॉक्स को चेक करेंगे। जैसे यहाँ पे हम देखते हैं, हाँ सभी चेक बॉक्स को marks for installations and then guys हम इंस्टॉलेशन पे जाएंगे एंड अप्लाई चेंजेस पे क्लिक करेंगे, then apply. So guys it takes too much time to install all the libraries in your system, so don't worry for this.
फाइल्स डाउनलोड हो चुकी है, देख सकते हैं आप। एंड यहाँ पे क्लोज करते हैं और अपना फाइल एक्सप्लोरर खोलते हैं एंड देन दिस पीसी पे क्लिक करेंगे एंड देन ओएस, ओएस के अंदर आपको आपका MinGW का फोल्डर दिखेगा एंड देन आप क्लिक करेंगे बिन के ऊपर। सो गाइस इस पाथ को आप सेलेक्ट कर लेंगे ऊपर टेक्स्ट बार पे क्लिक करके, देन कॉपी कर लेंगे इसको एंड देन आप अपने सिस्टम की सेटिंग्स खोलेंगे। सेटिंग्स ओपन होने के बाद आपको सर्च करना है इसके अंदर इन्वायरमेंटल सेटिंग। सो गाइस ये फर्स्ट आ गया edit the system environmentals variable. तो इन्वायरमेंटल वेरिएबल्स पे क्लिक करेंगे, देन यहाँ से पाथ सेलेक्ट करेंगे एंड देन एडिट। उसके बाद गाइस यहाँ पे न्यू पे क्लिक करेंगे आप। सो यहाँ पे पेस्ट कर लेंगे अपने पाथ को and then okay and okay. Yes guys, अब हम अपने VS Code को देखते हैं। हाँ, ये इंस्टॉल हो चुका है। अब इसको ओपन करते हैं। Then I accept the agreements पे क्लिक कीजिए and then next, then next, yes, then next and then यहाँ पे आप सभी चेक बॉक्स को फिल कर लीजिए एंड नेक्स्ट पे क्लिक कीजिए। ओके गाइस, यहाँ पे इंस्टॉल एंड यहाँ पे आपका जो VS Code है वो इंस्टॉल हो रहा है। देन गाइस यहाँ फिनिश एंड हमारा VS Code ओपन हो चुका है। सो गाइस मेरा VS Code मैंने पहले डाउनलोड किया था तो मेरा इंटरफेस ऐसा खुला है, बट आपको यहाँ पे कुछ एक्सटेंशंस डाउनलोड करनी पड़ेगी जो मेरे पहले से डाउनलोड हैं। देन हम एक्सटेंशंस पे जाके क्लिक करेंगे सर्च पे सी एंड देन आपके स्टार्टिंग के जो थ्री एक्सटेंशंस आ जाएंगे C slash C plus plus, C slash C plus plus themes and C slash C plus plus extensions pack. So guys इन तीनों का आप इंस्टॉल कर लेंगे। जैसे यहाँ पे मेरा पहले से इंस्टॉल है, सो यहाँ पे आपका इंस्टॉल का ऑप्शन आएगा, देन क्लिक करेंगे एंड देन आपको एक और एक्सटेंशन डाउनलोड करना है कोड रनर, जो कि आपका कोड रन कराएगा। हाँ, तो यहाँ पे कोड रनर टाइप करते हैं। ये फर्स्ट एक्सटेंशन आपका आ गया, नहीं नीचे वाला कोड रनर।
देन इंस्टॉल. तो गाइस आप सेटिंग्स चेक कर लेंगे कि कैसे मेरी सेटिंग्स इसके अंदर है। सो आप एज इट इज़ सेटिंग रखिए अपने कोड रनर की, देन आप चेक कर लीजिए कि मेरा कौन सा चेक बॉक्स क्लिक है और कौन सा नहीं। तो यहाँ पे आपको ये सेटिंग्स बिल्कुल सेम रखनी है। हाँ तो गाइस अब हम एक फोल्डर बनाएंगे, फोल्डर को ओपन करते हैं, न्यू फोल्डर बनाएंगे यहाँ पे। देन न्यू पे क्लिक करते हैं, फोल्डर, यहाँ पे हम अपने फोल्डर को नाम देंगे सी प्रोग्राम्स। इस फोल्डर को ओपन करते हैं, सेलेक्ट फोल्डर पे क्लिक कीजिए, देन आपका फोल्डर खुल चुका है। अब आपको न्यू फाइल्स पे क्लिक करना है एंड देन आपको एक फाइल बनानी है हेलो डॉट सी। इसके अंदर हम अपना सबसे पहला कोड रन करेंगे। सो सिंटैक्स लिखते हैं हम अपने सी लैंग्वेज का स्टार्टिंग से, जैसे hash include S T D I O dot H, S T D I O dot H, and then हमारा फंक्शन आता है main function void main and then curly bracket start. तो हम इसके अंदर प्रिंट हेलो वर्ल्ड कराएंगे। सो हम लिखते हैं print F bracket semicolons hello world. हाँ तो गाइस अब हम आपको आपके राइट साइड में एक ट्रायंगुलर आइकन बना हुआ दिखाई देगा, उस पर क्लिक करेंगे अपने कोड को रन करने के लिए। उससे पहले हम अपने टर्मिनल को ऑफ कर देते हैं। हाँ, देन क्लिक। सो गाइस हमारे यहाँ पे कोड रन हो चुका है। देखिए गाइस हेलो वर्ल्ड यहाँ पे प्रिंट हो चुका है, जैसे देख सकते हैं हेलो वर्ल्ड। हाँ, सो अब अपने एक बार सिंटेक्स को समझते हैं कि हमने कैसे क्या लिखा है। सो गाइस यहाँ पे हमने हैशटैग इंक्लूड एसटीडीओ यूज़ किया है किसके लिए, लाइब्रेरी को इंक्लूड करने के लिए। एंड यहाँ पे वॉइड मेन क्या है, एक फंक्शन है। एंड जो करली ब्रेसिस के अंदर जो हमने लिखा है अपने कोड को प्रिंट करवाना है, तो हमने इस कोड को हमने करली ब्रेसिस के अंदर लिखा है। देन प्रिंट के लिए हमने प्रिंट एफ यूज़ किया है, जो कि S T D I O dot H में पहले से डिराइव्ड है कि प्रिंट एफ क्या फंक्शन है। प्रिंट एफ एक प्रिंटिंग फंक्शन है। एंड सेमी कोलन्स हमें यूज़ करना है लास्ट के अंदर, सो कि हम अपना जो प्रिंट एफ फंक्शन है उसको टर्मिनेट कर सकें। सो गाइस आज के लिए बस इतना ही, हम और क्वेश्चंस करेंगे नेक्स्ट वीडियो में।